भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंत्र इस लोग तंत्र का मंदिर है संसत भवन जहां होती है जन जन की आकांग्षाओं पर चर्चा और देश के भविश्य की दिशाता है मौजूदा संसत भवन को बनाया गया था 100 साल पहले इन 100 सालों में आवशक्ताओं के अलुरू इसे कई बार रिपेर और रेनोवेट किया जा चुका है पर अब पुरानी संरचना में सीटिंग शमता बढ़ाना मुम्किन नहीं और नहीं मुम्किन है इन्फरस्ट्रक्चर और टेकनोलोजी में सुधार कर उसे अपग्रेट करना इसी लिए आज नया संसत्भवन एक विकल्प नहीं बलकि 21 सदी के नय और आत्म निर्भर भारत के लिए जरूरत बन गया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना को संजोए नया संसत्भवन फैला होगा 64,500 वर्ग मीटर के विशाल एरिया में जिसका निर्माण 21 महीनों यानि की आजादी की 75 साल गिरह तक संपन्द कर लिया जाएगा और इसे खास बनाएगा हमारी सांस्कृतिक विविदताओं से प्रेरित इसका त्रिभुजाकार डिजाइन जिसे पहतर स्पेस मैनेजमेंट के लिए भो कम परोधी सिस्टम के मताबिक Z और Z प्लस लेवल की सुरक्षा सुनिश्चित करने एको फ्रेंडली ग्रीन कंस्ट्रक्शन से बिजली खपत को 30 प्रतिशत तक कम करने और अगले 150 से जादा सालों की जरूरतों पर खरा उतरने के लिए बनाया जाएगा नए संसत भवन की कुल सीटिंग शमता पहले के मुकाबले 150 प्रतिशत से भी अधिक होगी मतलब अब लोगसभा कक्ष में 888, राज्यसभा कक्ष में 384 जबकि संसत अधिवेशन में 1272 सांसतों की सीटिंग शमता होगी साथ ही दिजिटल इंटरफेस और आधुनिक सुविधाओं से युक्त होंगे सांसत कार्याले और लोगसभा और राज्यसभा हॉल होंगे हाई क्वालिटी ऑडियो विडियो और हर एक टेस्क इलेक्ट्रोनिक गैजट से लैस इसके अलाबा यहां पर होगा भारत की भव्वे विरासत को दर्शाथा सम्विधान हौल उस्तकाले समितिकक्ष और भोजन प्षेत्र मतलब कि नया संसत भवन होगा एक सो तीस करोड देशवासियों की आशाओं को नई बुलंदियां देने वाला हमारे देश के मजबूत लोकतंत्र को नए आयाम देने वाला शेत्रिय कला, कोशल और कारीगरी की अध्भुत जल्कियों को अपने कण-कण में समाने वाला और विशाल स्पेस और चेमबर से कहीं बढ़कर हमारे देश के विराट लोकतंत्रिक लक्षियों को साकार करने वाला जैसे आपनिवेशिक काल के पुराने शहीत समारक के सामने हमने बनाया है National War Memorial ठीक वैसे ही पुराने संसत भवन के सामने आज हम बनाने जा रहे हैं नए और आत्म निर्भर भारत को समर्पित नया संसत भवन वाई ये आज इस एतिहासिक पल का साक्षी बनते हैं जब प्रधान मंत्री नरेद्र मोधी करने जा रहे हैं भारत के नए संसत भवन का शिला नियास प्रषबस